भारती जंता पाची के प्रदेश अध्यक श्री आदेश गुपता ने कहा कि देश में पहली बार हो रहा है जब किसी अनुसोचित जाती समाच से एक महिला को रास्ट्रपती उमिदवार बनाए गया है यह समाच के लिए गवरो का पल है इसके लिए उन्होंने अनुसोचित जन जाती समाच के ओर से प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोदी को धन्यवात किया है श्री गुपता ने कहा कि प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोदी ने समाच के सभी वर्गों को एक समान रूप में दे एक राजनेतिक पहचान देने का कारी किया है आज प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा अनुसुचित समाज की पहली महिला रास्ट्रपती उमिद्वार के तौर पर श्रीमती द्रौपती मोमो को चुने जाने पर आयुचित धन्यवात कारिकरम को संबुदित करते हुए श्री आदेश कुपता ने कहा कि भाजपा ऐसी पार्टी है जो कहती है वही करती है इसका प्रवानवक कई बार दे चुकी है देश के प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने दलित के बेटे को महा महीम का सर्वोच पत दे कर समाज को सम्मान देने का काम किया तो अब जनजाती समाज की बेटी को राष्ट्रपती पत काउमिद्वार बना कर इस समाज को सम्मान देने का काम किया है उन्होंने दिल्ली के अनुसुची जन्जाती मोर्चे के कारेकरताओं से अपिल की है कि दिल्ली प्रदेश में पहली बार बनाए गए अनुसुची जन्जाती मोर्चे को और मजबूत बनाने का प्रयास करे ताकि आने वाले समय में मंडल स्तर पर भी जन्जाती समाज के कारे करताओं की पहचान बने आदिवाज समाज की सर्विष्ट पद पर अचुनी जाएगी और हमरे नरिद्व मोदी जी का धनवाद करते हैं आदिवाज समाज को सर्विष्ट पर बैठा के हमें गौरव साली बना दिया ऐसे हमारे अदेक्स दिली प्रिदेश के अदेश गुपत आज देश के लिए बड़ा गौरव का दिन है जब भारती इंता पार्टी ने हमारे रास्टी अद्धे स्री जेपी नड़ा जी ने और हमारे देश के ससी प्रधान मंतिसी नरेंद्र मोदी जी ने देश के इत्यास में पहली बार जनजाती समाज की बेटी देश की रास्ठ पती बनने जा रही हैं और भारती इंता पार्टी के उमीदबार के तौर पर उनकी घोशना हुई है जाती समाज से आती हूं और मैं भी महीला हूं और हमारे लिए ये बड़े गौरव की बात है कि प्रधान मंतरी ने भारत के यह सत्वी प्रधान मंतरी ने इतना बड़ा फै प्रध्यक्ची ने गठन किया है मैं उनको भी बढ़ाई देती हूं और इस मोर्चे को हम और आगे लेके चलेंगे भारत माता की जैए